स्टार्ट। राष्ट्रीय राजनीति में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने वाले उत्तर प्रदेश में बसपा और सपा ने गठबंधन बनाकर कांग्रेस को तो झटका दिया ही है, जिसने इस गठजोड़ में शामिल होने की उम्मीद पाल रखी थी। उन्होंने सत्तारूढ़ भाजपा को भी चुनौती दी है, जिसने पिछले लोकसभा चुनाव के अलावा विधानसभा चुनाव में भी उत्तर प्रदेश के अभूतपूर्व सफलता हासिल की थी। सपा बसपा गठबंधन ने उन्नीस सौ तिरानवे में सूबे में भाजपा को सरकार बनाने से रोका था तो पिछले साल लोकसभा उपचुनावों में भी भाजपा को शिकस्त दी थी। करीब तीन साल पहले बिहार में भी ऐसे ही एक गठबंधन ने भाजपा का रथ रोका था। पर यह नहीं भूल सकते कि फिलहाल भाजपा की ताकत के सामने सपा बसपा हाशिए पर है। लिहाजा पच्चीस साल बाद हुए इस गठबंधन को अस्तित्व बचाने की कोशिश के रूप में भी देखा जा सकता है। गठबंधन से तुलनात्मक रूप से बसपा को अधिक लाभ मिलने की उम्मीद है। हालाँकि वोट ट्रांसफर होने की मुश्किलों से लेकर पार्टी कार्यकर्ताओं के बीच तालमेल की चुनौती के अलावा कम सीटों पर चुनाव लड़ने के कारण बागियों से भी जूझना जूझना पड़ सकता है। इन सबके बावजूद यह घटनाक्रम कांग्रेस के लिए करारा झटका तो है ही। उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में नरेंद्र मोदी विरोधी गठजोड़ में कांग्रेस को शामिल न कर क्षेत्रीय दलों ने संदेश देने की कोशिश है कि वे उसे भाजपा विरोधी गठबंधन की धुरी नहीं मानते। इसका दूसरे राज्यों में भी कांग्रेस की चुनावी संभावनाओं पर फर्क पड़े तो हैरत नहीं।
इसी समय हुई राष्ट्रीय परिषद की बैठक में भाजपा नेतृत्व ने भी लोकसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन की रूपरेखा तैयार करते हुए अपने कार्यकर्ताओं में नई जान फूंकी। अमित शाह ने अर्थपूर्ण ढंग से इस चुनाव को पानीपत की तीसरी लड़ाई से जोड़ा, जिसमें बाहरी शक्तियों के गठजोड़ ने मराठों को हराया था। तो प्रधानमंत्री मोदी ने गठबंधन पर हमला बोलते हुए कार्यकर्ताओं को खुशफहमी से बाहर आने के लिए भी कहा। हालाँकि उसके राजनीतिक प्रस्ताव में विपक्ष के नाम पर सिर्फ़ कांग्रेस का ज़िक्र है, यानी उसकी लड़ाई कांग्रेस से ही है। चुनाव की पूरी व्यूह रचना अभी बाकी है, पर भाजपा के खिलाफ सपा बसपा के गठजोड़ ने उत्तर प्रदेश में इस जंग को तो दिलचस्प बना ही दिया है, जिसमें कांग्रेस को भी महत्वहीन करने की कोशिश है। धन्यवाद।